गुड आफ्टरनून नाइन्थ क्लास शुभ मध्यान्हम। नाइन्थ क्लास हमारी व्यंजन संधि चल रही है आज, आजकल। व्यंजन संधि के भेद में लास्ट भेद बचे हैं आज हमारा। व्यंजन संधि में लत्व संधि और सत्व विधान संधि, ठीक है। कल हमने पढ़ा था अनुस्वार संधि और पर अनुस्वार अनुस्वार परस वर्ण संधि, है ना। आज हमारी जो व्यंजन संधि में है वो है लत्व संधि और सत्व विधान संधि। अब लत्व संधि में क्या होता है हमने ध्यान देना है। सबसे पहले लत्व संधि में हमारा यदि तवर्ग के बाद, यदि तवर्ग, तवर्ग क्या क्या हो गया हमारा, त, थ, द, त, थ, द, ध और न, ये हमारे क्या हैं, तवर्ग हैं। इन तवर्ग के बाद जो ये तवर्ग दिए गए हैं, इन तवर्ग के बाद ल आए तो, इन तवर्गों के, इन वर्गों के बाद अगर ल आए तो, ल आ, आए तो, सॉरी, यदि तवर्ग के बाद ल आए तो तवर्ग के स्थान पर ल हो जाता है। इन तवर्गों के स्थान पर क्या हो जाएगा, ल हो जाता है। यदि तवर्ग के बाद अगर ल आता है तो उस तवर्ग को क्या हो जाता है, ल हो जाता है। परंतु यदि नौ के बाद ल आए, यदि नौ के बाद ल आए तो उसका अनुनासिक ल हो जाता है। अनुनासिक जानते हो, ठीक है, ये क्या है, अनुनासिक का चिन्ह है। तो ये क्या हो जाता है, अनुनासिक ल हो जाता है अगर क्या आए, नौ के बाद ल आए तो। ये हमने ध्यान देना है। बहुत सरल संधि है। जैसे पहला है उल्लेख है, उत धन लेख, उत धन लेख, तो है, तो वर्ग के बाद अगर यहाँ पे क्या आ रहा है, ल आ रहा है, है ना, तो तो वर्ग के बाद अगर ल आया तो उसके स्थान पे क्या हो जाता है, ल हो जाता है। जैसे उत धन लेखा उल्लेख, ल हो गया, तो वर्ग का चाहे आधा ल है या पूरा ल है, ये आगे वाला क्या हो गया है, ल हो गया है। तो वर्ग का क्या बन जाता है यहाँ पे, ल बन जाता है। आए समझ में। दूसरा शब्द है जैसे विद्वान धन लिखती, विद्वान धन लिखती। अब नौ है, ये भी तो वर्ग का है, तो, थ, द, तो, थ, द, ध और नौ, ये क्या है? तो वर्ग के चिन्ह है। तो यहाँ पे क्या कहा था, अगर नौ के बाद लौ आए तो, इस नौ के बाद अगर लौ आए तो उसका क्या हो जाता है? अनुनासिक हो जाता है। अभी तो लौ हो रहा था, अब उस नौ के बाद अगर लौ आता है तो उसका क्या हो जाता है? अनुनासिक हो जाता है। ये है अनुनासिक का चिन्ह, ठीक है। तो कैसे, जैसे विद्वान धन लिखती, तो यहाँ पे क्या बना है? विद्वान लिखती। ये क्या बना है? विद्वान के ऊपर अनुनासिक, विद्वान लिखती, लिखती बना है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाता है, अगर नौ के बाद लौ आता है तो वहाँ पे क्या बन जाता है? अनुनासिक बन जाता है, ठीक है। अगला शब्द है तत्धन लीना। अब वही है, तो के बाद क्या आ रहा है? लौ आ रहा है, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? लौ बन जाएगा, तल्लीनः, ठीक है। उसी प्रकार है मतदन लाह, मतदन लाह, तो के बाद क्या है यहाँ पे? लौ है, तो के बाद क्या है यहाँ पे? लौ है, तो लौ ही बनेगा। यहाँ पे क्या बनेगा? लौ ही बनेगा। तो बहुत सरल संधि है लत्व, जिसका नाम ही लत्व, क्योंकि इसमें क्या बन जा रहा है? तो वर्ण के बाद लौ का आदेश हो जा रहा है, ठीक है। अगली संधि है हमारी सत्व विधान संधि। अब इसका नाम ही क्या है? सौ है, सत्व विधान संधि। अब ये ध्यान देना है, ये जो सत्व विधान संधि होती है हमारी, ये हमारी सप्तमी विभक्ति के लिए प्रयोग की जाती है। किसके लिए? सप्तमी विभक्ति के लिए ये संधि क्या की जाती है? प्रयोग की जाती है। अब देखो परिभाषा में है, शब्द रूपों को अर्थात शब्दों को लिखते समय, जब हम शब्द रूप लिखते हैं, शब्द लिखते हैं, उस समय सप्तमी विभक्ति में सौ लिखने पूर्व, सप्तमी विभक्ति में सौ लिखने पूर्व यदि तो और आ आए तो, यदि तो और अ आए तो, ठीक है, तो सौ का प्रयोग, सॉरी, शब्दों रू, शब्द रूपों को अर्थात शब्दों को लिखते समय सप्तमी विभक्ति में सौ लिखने पूर्व, सौ लिखने से पूर्व यदि तो और आ आए तो सौ का प्रयोग होता है। तो और आ आए तो सौ का क्या होता है? प्रयोग होता है। और यदि इन प्रत्याहार के वर्ण आए तो शौ का प्रयोग होता है। सीधी से सीधी भाषा में हम इस संधि को समझेंगे, ये सप्तमी विभक्ति के लिए प्रयोग होता है। इसमें जो ये जहाँ पर आ और तो आए, सरल सी भाषा में इस संधि को समझाऊंगी। जहाँ पे आ और तो आए, आ और तो आए, वहाँ श क्या हो जाता है? दंत्य श हो जाता है। ये वाला स हो जाता है जहाँ पे आ और तो आए, वहाँ पे दंत्य स हो जाता है, सकार हो जाता है। शेष में शेष में, ठीक है, शेष में जैसे ई है, बड़ी ई है या छोटी ई है, ए है, री है, ऊ है, ठीक है, उनमें ये मूर्धन्य सकार हो जाता है। उनमें क्या हो जाता है? मूर्धन्य सकार हो जाता है। सरल से भाषा में परिभाषा, जहाँ पे इस संधि में आ तो आता है वहाँ पे दंत्य सकार हो जाएगा, और जहाँ पे शेष आए ई ई उ ए री आए वहाँ पे हमारा मूर्धन्य सकार हो जाएगा। किस प्रकार से मैं संधि में आपको समझाऊंगी। देखो जैसे यहाँ पे है बाल के धनुषु, यहाँ पे क्या आया? ए। मैंने कहा जहाँ पे ए आएगा, री आएगा, उ आएगा, ई आएगा, ई आएगा, वहाँ पे कौन सा सकार होगा? मूर्धन्य सकार हो जाएगा। वहाँ पे कौन सा सकार होगा? मूर्धन्य सकार हो जाएगा। जो बना बाल के धन सु, जो ये दंत्य सकार है, इसका क्या बन गया यहाँ पे? मूर्धन्य सकार। बाल के सु जो शब्द है वो हमारी सप्तमी विभक्ति का शब्द भी है, है ना। तो सत्व विधान संधि में जो होता है वो सप्तमी विभक्ति के लिए यह प्रयोग की जाती है, सीधे से सीधी बात है, ठीक है। फिर है नदी, ई आई, ई को भी क्या हो जाता है यहाँ पे? मूर्धन्य सकार हो जाता है। नदी धन सु जो है वो क्या बन गया है? नदीशु, ठीक है। मातृधन सु, ठीक है, मातृ री आया यहाँ पे मातृ, तो मातृधन सु मातृषु, ठीक है, सौ सकार मूर्धन्य सकार हो गया। फिर है भवत धन शु, भवत्सु, भवत, यहाँ पे क्या आया है? अ, भवत तो अ आया है, भ व तो, तो के बाद उच्चारण क्या आया है? अ, तो अ आ जहाँ पे आता है, तो जहाँ पे आता है, ठीक है, वहाँ पे कौन सा सकार होता है? वहाँ पे दंत्य सकार होता है। जहाँ पे आ और क्या आता है? तो, भवत क्या है? तो है। तो के बाद जहाँ पे तो आया वहाँ पे मैंने क्या बोला? दंत्य सकार आता है। रमा है, यहाँ पे आ आया है तो यहाँ पे सीधा सीधा रमाशु बन गया। यहाँ पे कौन सा सकार आया है? दंत्य सकार। तो यहाँ पे सरलता से भाषा में समझाया मैंने आपको सत्व विधान संधि। तो बच्चों आज हमारी व्यंजन संधि पूर्ण हो चुकी है। कल गूगल मीट से जब आपकी क्लास होगी तो वहाँ पे आपको पूरा रिवीजन कराया जाएगा, व्यंजन संधि किसको कितनी आई, आ रहा समझ में। आज आप इसको देखोगे, कल आपको इसी संधि के बारे में व्यंजन संधि पूरी समझाई जाएगी, ठीक है।